Hello my dear listeners, मुझे उम्मीद है कि आप मेरे चैनल को रेगुलरली सुनते हैं और सारे वीडियो लेक्चर्स की मदद से अपनी नॉलेज को बढ़ाते जा रहे हैं। मेरे चैनल पर आपको मिलते हैं कई सारे सब्जेक्ट्स के कंप्लीट वीडियो लेक्चर्स, तो चैनल के साथ जुड़े रहिए और अपनी नॉलेज को बढ़ाते चलिए। आजकल मैं आपको करवा रही हूँ FinancialManagement के टॉपिक्स। पिछले वीडियो लेक्चर में हमने जाना था WorkingCapital का मीनिंग और उसकी टाइप्स। आज हम उसी टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे और हम जान लेंगे कि Workingcapitalmanagement जब की जाती है उस समय एक फाइनेंस मैनेजर को कौन-कौन से प्रिंसिपल्स को फॉलो करना पड़ता है जिनके आधार पर वह एक बेहतरीन तरीके के साथ अपनी कंपनी की WorkingCapital को मैनेज करता है। तो आइए जानते हैं इस टॉपिक को बहुत ही इजी और इंटरेस्टिंग वे के साथ। FinancialManagement के अंदर लॉन्ग टर्म एसेट्स को तो बहुत इंपॉर्टेंस दी गई है, बट उसके साथ ही ये भी माना गया है कि बिजनेस के रोजमर्रा के कामों को एक अच्छे तरीके के साथ मैनेज करना बहुत ही टेक्निकल काम है। इसी वजह से जो फाइनेंशियल मैनेजर है उसे कई चीजों को अपना आधार बनाना पड़ता है, जिसे बोला जा सकता है फंडामेंटल प्रिंसिपल्स। इन्हीं को फॉलो करते हुए वह अपनी कंपनी की WorkingCapital को मैनेज कर सकता है। वैसे तो कई सारे प्रिंसिपल्स आपको अपनी किताबों में मिल जाएंगे, पर मैंने आज अपने वीडियो लेक्चर के अंदर वॉकर के द्वारा बताए गए FinancialManagement के प्रिंसिपल्स को एक्सप्लेन किया है। तो चलिए एक-एक करके इन प्रिंसिपल्स को अच्छे से जान लेते हैं। तो my dear learners, जैसे हमने पिछले वीडियो लेक्चर में WorkingCapital का मीनिंग जाना, फिर ये भी समझा कि इसे मैनेज करना कितना जरूरी है। उसके बाद देखा कि भाई एक तो परमानेंट WorkingCapital होती है और एक टेम्परेरी WorkingCapital होती है। तो इन सभी कंसेप्ट्स को आपने याद रखना है, तभी आपको आज का वीडियो लेक्चर समझ आएगा। अब स्लाइड के ऊपर जरा गौर कर लीजिए। यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं चार प्रिंसिपल्स जिन्हें एक-एक करके हमने आज समझ लेना है। हमने स्टार्ट करना है फर्स्ट प्रिंसिपल के साथ। ये जो फर्स्ट प्रिंसिपल है ये है PrincipleofOptimization। तो ये पहला जो प्रिंसिपल है वह सारा आधार बनाता है ऑप्टिमाइजेशन को। ऑप्टिमाइजेशन का मतलब होता है चीजों को मॉडिफाई करना इस हिसाब से कि वह अपनी मैक्सिमम एफिशिएंसी दे पाए, यानी उनको अपनी जरूरतों के अनुकूल बनाना ताकि उससे बेहतरीन लाभ पाया जा सके।
इस प्रिंसिपल के अंदर बोला गया कि फाइनेंस मैनेजर जो है वो ऐसा लेवल चूज करेगा WorkingCapital का कि एक कंपनी अपनी रेट ऑफ रिटर्न को एक बेहतरीन लेवल पर लेके जा पाए। अब यहाँ पर एक बात आपको समझनी होगी, जब भी कंपनी अपनी WorkingCapital को बढ़ाने का डिसीजन लेती है तो उसमें इंक्रीमेंटल कॉस्ट लगती है, पैसा ज्यादा लगता है। तो अगर इंक्रीमेंटल कॉस्ट आ रही है तो उसे इतना फायदा भी हो कि हमें इंक्रीमेंटल गेन्स भी आए, कमाई भी उतनी ही बढ़े। तो एक ऐसा ऑप्टिमल लेवल ढूंढना जहां पर हम इन दोनों के बीच में मैचिंग कर पाएं। ऐसा करने के लिए कई सारे एनालिसिस करने होंगे, कई फैक्टर्स को डिटरमिन करना होगा कि WorkingCapital के जितने भी कंपोनेंट्स हैं वह एक सही स्टेट में या यूं कहूं कि एक सही की सही क्वांटिटी में लगाए जाएं। तो इस प्रिंसिपल के अंदर बोला गया कि एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिलेशन जो है वह एग्जिस्ट करता है रिस्क के बीच में और रिटर्न के बीच में। एक कंपनी ने कोशिश करनी है कि अगर वह ज्यादा रिस्क लेना चाहती है तो अपॉर्चुनिटी ऑफ गेन तो बढ़ेगी, लेकिन साथ में लॉस की संभावना भी बढ़ती जाएगी। अब इसे समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल कंसीडर करेंगे। अब इस एग्जाम्पल के ऊपर गौर कीजिए। इस एग्जाम्पल के अंदर आपको दिख रही हैं तीन सिचुएशंस। मान लेते हैं एक कंपनी है मीनाक्षी लिमिटेड, ठीक है ना, इसको तीन सिचुएशंस फेस करनी पड़ रही हैं। अब साथ साथ में पढ़ते चलिए। हर एक सिचुएशन के अंदर जो कंपनी की WorkingCapital है उसकी अमाउंट बदलती जा रही है। पहली जो सिचुएशन है उसके अंदर WorkingCapital है पच्चीस हजार की। उसके बाद जब हमने दूसरी सिचुएशन की बात करी तो वहां पर WorkingCapital है पचास हजार की। फिर हम बात करते हैं तीसरी सिचुएशन की, वहां पर WorkingCapital है सत्तर हजार की। और जैसे कि हमें मालूम है कि WorkingCapital कम और ज्यादा होती रहती है, उसी प्रकार से जब हम देखते हैं तो कंपनी के अंदर दो प्रकार की WorkingCapital होती है। जैसे कि पिछले वीडियो लेक्चर में हमने जाना था कि फिक्स्ड WorkingCapital की अगर हम बात करते हैं तो फिक्स्ड WorkingCapital कभी भी चेंज नहीं होती, और ये चीज हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है कि WorkingCapital जो फिक्स्ड है वो हर एक सिचुएशन में दस हजार रुपए ही है। इसके बाद देखिए लायबिलिटीज। लायबिलिटीज भी इस केस में तीनों सिचुएशंस में सेम है, दैट इज ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज। उसके बाद सेल्स देखिए, सेल्स भी यहाँ पर सेम है, पचहत्तर हजार, पचहत्तर हजार और पचहत्तर हजार। अर्निंग्स, अर्निंग्स भी सेम ही आ रही हैं, सेवेंटी फाइव हंड्रेड की हैं, फिर से सेवेंटी फाइव हंड्रेड और फिर से सेवेंटी फाइव हंड्रेड।
पर और सबसे ज्यादा गौर करने की बात तो अब है, देखिए अगर सब कुछ ही सेम था तो रेट ऑफ रिटर्न क्यों इतनी ज्यादा बदल रही है। देखिए पहले 21.4% है, फिर 12.5% है और उसके बाद 9.38% है। यहां पर लगाना पड़ेगा आपको दिमाग। सिर्फ एक ही चीज बदली है, WorkingCapital, लेकिन उसके बदलने के साथ जो रेट ऑफ रिटर्न है उसमें बहुत ही ज्यादा चेंजेस आ गए हैं। अब यहां पर यह देखा जा सकता है कि जैसे जैसे WorkingCapital बढ़ती जा रही है वैसे वैसे रेट ऑफ रिटर्न जो है उसकी परसेंटेज कम होती जा रही है। अब यहाँ पर इसे दो तरीके से समझा जा सकता है। जब एक कंपनी ग्रो करती है तो उसे ज्यादा पैसा इन्वेस्ट करना पड़ता है अपने करंट एसेट्स के अंदर, जैसे स्टॉक का लेवल बढ़ाना पड़ सकता है, उसकी इन्वेंट्री उसे ज्यादा लगानी पड़ती है, उधार पर माल बेचा जा सकता है जिस कारण से पैसा आने में अभी और देर लगेगी, अमाउंट बढ़ती जाएगी, जिस वजह से पैसा ब्लॉक होता है या यूं कहूं एक्सटेंसिव यूज ऑफ कैश होता जाता है। इसी वजह से जो रेट ऑफ रिटर्न है वह कम होती जाती है। दूसरी बात, अगर हम यहाँ पर ये जानना चाहें कि मैंने तो WorkingCapital की जो परसेंटेज है वह सेल्स के साथ कंपेयर करनी है, उसे भी किया जा सकता है। एक और एनालिसिस, जब हम WorkingCapital को कंपेयर करते हैं सेल्स के साथ, अब सिचुएशन वन में गौर कीजिए, यहाँ पर आपकी जो WorkingCapital है वह है पच्चीस हजार की। पच्चीस हजार को डिवाइड कीजिए सेल्स के साथ जो कि है सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ये बनेगा थर्टी थ्री परसेंट। दूसरी सिचुएशन में भी यही काम कीजिए, यहाँ पर आपकी जो WorkingCapital है वह कितनी है, वह है फिफ्टी थाउजेंड की। फिफ्टी थाउजेंड को डिवाइड कीजिए सेवेंटी फाइव थाउजेंड के साथ, परसेंटेज आएगी sixty six point six seven percent. यहां से हमें क्या समझ आता है, यहां से ये समझ आता है कि ये परसेंटेज बढ़ती जा रही है और जैसे जैसे ये परसेंटेज बढ़ेगी आपका जो रेट ऑफ रिटर्न है वह कम होता जाएगा। तो ये एक्सटेंसिव यूज करने से पहले बहुत ज्यादा एनालिसिस चाहिए कि कंपनी उतनी रिटर्न भी कमा पाए। और इस प्रिंसिपल के अंदर यही बोला गया है कि एक फाइनेंस मैनेजर को आइडिया लेना होगा कि क्या लेवल रखूं मैं WorkingCapital का, ताकि एक इक्विलिब्रियम सिचुएशन पर वो आ सके, रेट ऑफ रिटर्न भी अच्छा हो और कंपनी इस एबिलिटी पर हो कि वह पैसा जो लगाया है उसमें से बियर कर सके सारे खर्चे और कंपनी को सॉल्वेंसी की स्टेट पर ही रख सके।
तो इसके साथ ही हमारा पहला प्रिंसिपल कंप्लीट हुआ। अब हम जानेंगे दूसरा प्रिंसिपल। दूसरा प्रिंसिपल है प्रिंसिपल ऑफ वर्थ वाइलनेस। चलिए इसको भी डिटेल में सीख लेते हैं। हमने डिटेल में पिछले वीडियो लेक्चर में जाना था कि ग्रॉस workingcapital का कंसेप्ट क्या है। उसमें मैंने आपको समझाया था कि इसके अंदर इन्वेस्टमेंट्स देखी जाती हैं कि हमने कितना पैसा अपने करंट एसेट में लगाया है, और वर्थ वाइलनेस का मतलब ही ये है कि एक एक पैसा जो बिजनेस के अंदर लगा है वह कंट्रीब्यूट करे, कंट्रीब्यूट करे कंपनी की नेट वर्थ को बढ़ाने के लिए। दूसरी बात, जो भी पैसा लगाया गया है वह सोच समझकर लगाया जाए जिसमें रिड्यूस हो मैग्नीट्यूड ऑफ रिस्क। रिस्क बढ़ाना नहीं है, उसको कंट्रोल में ही रखना है। और अगर ऐसा करने में फाइनेंस मैनेजर कामयाब रहा तो कंपनी की जो भी फाइनेंशियल पोजीशन होगी वह दिन ब दिन स्ट्रेंथन यानी मजबूत होती जाएगी। और इसकी मदद से ही एक कंपनी अपने Investment डिसीजंस लेती है workingcapital के प्रति, चाहे वो इक्विटी पोजीशन की बात ही क्यों ना हो। हमेशा ये गौर किया जाएगा कि चाहे फिक्स्ड workingcapital हो या यहाँ पर हो हमारी सीजनल workingcapital, वह हमेशा ही कंट्रीब्यूट करे कंपनी की तरक्की की तरफ। तो अब हमने जान लिए दो प्रिंसिपल्स। अब समय आ गया है अगले प्रिंसिपल को डिटेल में जानने का। ये प्रिंसिपल है प्रिंसिपल रिस्क के रिलेटेड कि रिस्क को कैसे कंट्रोल में लाना है। चलिए इसे भी जान लेते हैं। Risk principle के अंदर ये बोला गया है कि हमने डिटेल में स्टडी करना होगा कि किस टाइप की कैपिटल हमने यूज करनी है अपने करंट एसेट्स को फाइनेंस करने के लिए। अब करंट एसेट में पैसा लगाना है तो पैसा अरेंज भी तो करना पड़ेगा, तो टाइप ऑफ कैपिटल कहाँ से आएगा ये पैसा, ये डिसीजन भी लेना पड़ता है फाइनेंस मैनेजर को, क्योंकि इसी के कारण अमाउंट ऑफ रिस्क जो है वो बढ़ती है। क्योंकि जब हम कोई भी डिसीजन लेते हैं हम एक अपॉर्चुनिटी ग्रैब करना चाहते हैं कमाने की, बट साथ में ही लॉस की संभावना भी आ जाती है। तो यहाँ पर कंसेप्ट आ जाता है कॉस्ट ऑफ कैपिटल का। अब ये जानना बहुत ही जरूरी है कि करंट एसेट्स के लिए जो पैसा लाना है उसका सोर्स क्या डेट हो सकता है, और फाइनेंस के अंदर ये माना गया है कि डेट एक चीपर सोर्स है फाइनेंसिंग का। तो आप डेट की मदद से, उधार की मदद से पैसा लाएं और उसे यूज करें अपने कैपिटल को, अपने करंट एसेट्स को बढ़ाने के लिए।
पर मैनेजमेंट जो है हायर रिस्क लेने के लिए इक्विटी कैपिटल को भी यूज कर सकती है। पर इक्विटी कैपिटल अगर आएगी तो कंपनी के मालिकाना हक और लोगों के बीच में डिवाइड होते जाएंगे। इसका मतलब हायर रिटर्न्स नहीं आएंगी, कंपनी में मालिक जुड़ते जाएंगे। इसी वजह से कंपनी डेट का सहारा लेती है। अब जब हम डेट लेंगे, मान लो हमने डिबेंचर्स इशू कर दिए, तो डिबेंचर्स को आपको नियमित रूप से इंटरेस्ट जो है वो पे करना पड़ेगा। इसका मतलब क्या हुआ, कॉस्ट ऑफ कैपिटल बढ़ गई, आपने अपने लिए एक और खर्चा खड़ा कर लिया, और अगर कमाई ना हुई तो ये खर्चा तो आपको ले डूबेगा। ये एक बहुत बड़ा रिस्क है। तो एक्सेसिव यूज डेट का करना बहुत ही रिस्की हो सकता है। तो क्या करे फाइनेंस मैनेजर, यही तो उसका सारा काम है, एक बैलेंस क्रिएट करना, ऐसा डिसीजन लेना जिससे कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी के ऊपर कोई भी नेगेटिव असर ना आए। तो Risk principle के अंदर यही बात बार बार बोली गई है कि प्रॉफिटेबिलिटी का हमें ध्यान रखना है, प्रॉफिटेबिलिटी का ध्यान रखें और एक अच्छी रिलेशनशिप बनाएं कि कंपनी जो है वो रेवेन्यू तो कमाए, बट जो उसको कॉस्ट पड़ रही है वह कॉस्ट हद से ज्यादा ना हो जाए, यानी रिस्क को कंट्रोल करें। ऐसी सिचुएशन बिल्कुल ना आए कि कंपनी अनएबल हो जाए, एक ऐसा समय आके खड़ा हो जाए कि जब कंपनी की देनदारी खड़ी हो और कंपनी के पास पैसे ना हो। अगर ऐसा हो गया तो कंपनी दिवालिया हो सकती है। इसे बोला जाता है टेक्निकली इंसॉल्वेंट, कि कंपनी के अंदर ऐसी काबिलियत ही नहीं रही कि वह अपने बिल्स को समय पर भुगतान कर पाए। तो इन्हीं चीजों को, कॉस्ट ऑफ कैपिटल को मेंटेन करना, रिटर्न्स को बनाए रखना, हायर रिटर्न्स की तरफ लेके जाना, डिसीजन लेना कि कितनी इक्विटी हो और कितनी डेट हो, इन्हीं को मेंटेन करना काम है फाइनेंशियल मैनेजर का। तो ये था Risk principle. अब हम अपने लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं और हम ये जान लेते हैं कि Principle of suitability क्या कहता है। Principle of suitability, इसके अंदर ये बोला गया है कि आपने एक प्रॉपर ढंग से करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटीज को मैच करना है। कौन से एसेट को कहां से फाइनेंस लेकर आना है, ये एक बहुत ही जरूरी डिसीजन है। लाइन को जरा ध्यान से पढ़िए। ईच एसेट, हर एक एसेट जो आप लगा रहे हैं, it should be offset. Offset का मतलब यहां पर होता है पूरा करना, सेटिस्फाई करना।
उसे पूरा करना है फाइनेंसिंग से। हर एक एसेट के लिए पैसा तो चाहिए। अब ये पैसा कहाँ से आएगा? उसे पैसा करना लेकर आना है वहां से, ताकि उनकी मैच्योरिटी जो है वो मैच करे। लाइन है बड़ी कंफ्यूजिंग, तो इसे हम इस एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। मान लीजिए कि आपको चाहिए परमानेंट workingcapital. अब परमानेंट workingcapital यानी हमेशा ही चाहिए, ये तो इसकी जरूरत कभी भी खत्म नहीं होगी। यानी इसे फाइनेंस करने के लिए इसके लिए जो पैसे लेकर आने हैं उसका सोर्स क्या होगा? लॉन्ग टर्म सोर्सेस। अब क्या होते हैं लॉन्ग टर्म सोर्सेस, चलिए जान लेते हैं। लॉन्ग टर्म सोर्सेस के अंदर आ जाते हैं इक्विटी शेयर्स, यानी जिनका जो हमने भुगतान करना है वो बहुत ही देर के बाद करना होता है। इसके अलावा डिबेंचर्स, जिसे कि मैंने समझाया डेट, जिसके ऊपर नियमित रूप से आपको ब्याज देना पड़ता है, या प्लोइंग बैक ऑफ प्रॉफिट, पुराने कमाए हुए प्रॉफिट्स पर जो कंपनी अभी इनिशियल स्टेज पर है वो प्लोइंग बैक ऑफ अर्निंग्स का फायदा नहीं ले सकती, क्योंकि वो तो अभी है ही नई नई कंपनी, उसके पास अभी से पैसे नहीं है। तो जब आपने यूज करने हैं लॉन्ग टर्म सोर्सेज तो वह होगी आपकी परमानेंट workingcapital. अब इस चार्ट को जरा ध्यान से देखिए, पिछली स्लाइड में भी देखा था ना ये चार्ट, जो आपको यहाँ पर व्हाइट लाइन दिख रही है जो लगातार ऊपर बढ़ती जा रही है, ये हैं आपके परमानेंट करंट एसेट्स की जरूरतें जो आपको लगातार चाहिए। और इसको आप कहाँ से यूज करेंगे? इसके लिए आपको यूज करनी पड़ेगी आपके long term sources. I hope कि यहाँ तक आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा। ये देखिए लॉन्ग टर्म सोर्सेज किसके लिए यूज करने हैं? जो आपकी परमानेंट करंट एसेट्स की जरूरतें हैं उनके लिए। इसके बाद जो हमने दूसरी पढ़ी थी वह कौन सी थी? वह थी आपकी टेम्परेरी workingcapital, यानी जिसमें आपको टेम्परेरी बेसिस पर करंट एसेट्स चाहिए होते हैं। तो अब यहाँ पर आपने ये कहाँ से यूज करने हैं? शॉर्ट टर्म सोर्सेज से इन्हें फाइनेंस करना है। चलिए देखते हैं शॉर्ट टर्म सोर्सेज कौन से होते हैं। शॉर्ट टर्म सोर्सेज में आपके आ जाते हैं ट्रेड क्रेडिटर्स, कमर्शियल पेपर्स और शॉर्ट टर्म लोन्स। यानी आपने उधार पर माल खरीदा, ट्रेड क्रेडिटर्स हो गए, उन्हें पैसे तो कुछ समय के बाद देने हैं ना, तो ये जो बीच का पैसा, बीच का टाइम लैग आपके पास बच गया, इसे आप यूज कीजिए। इसी पैसे की मदद से आप अपने workingcapital को फाइनेंस कर लीजिए जो टेम्परेरी बेसिस पर आपको चाहिए होती है।
अब सुनने में तो ये बहुत आसान लगता है, पर यहाँ पर इस पैटर्न को स्टडी करना एक फाइनेंस मैनेजर के लिए काफी प्रॉब्लम की बात है। उसे ये डिटरमिन करना पड़ता है कि करंट एसेट्स का कौन सा ऐसा पार्ट है जो टेम्परेरी नेचर का है और कौन सा ऐसा पार्ट है जो परमानेंट नेचर का है। चाहे वो इस अमाउंट को असर्टन कर ले, पर फिर भी उसकी एग्जैक्ट टाइमिंग स्टडी कर पाना, उसकी एग्जैक्ट एसेट लिक्विडेशन, किस दिन वो लिक्विडिटी पोजीशन में आएगा, ये डिसाइड करना बहुत ही मुश्किल काम है। और इस प्रॉब्लम को कंपाउंड करने के लिए एक मैनेजर को नई नई टेक्निक्स लगानी पड़ती है। वह चीजों को सिंक्रोनाइज करता है, एक लॉजिकल प्लान बनाता है और कुछ एक ऑल्टरनेटिव्स हमेशा दिमाग में तैयार रखता है कि अगर कुछ अनदेखा, अनजाना या कोई डेंजर आ खड़ा हुआ तो वह किस प्रकार से शॉर्ट टर्म फाइनेंसेस को यूज करेगा एक लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए और उस जरूरत को सेटिस्फाई कर देगा। इसका मतलब कभी-कभी अग्रेसिव फाइनेंसिंग प्लान भी बनाना पड़ता है जिसकी मदद से लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग नीड्स को पूरा किया जा सकता है। इसी प्रकार से एक ट्रेड ऑफ किया जाता है रिस्क और रिटर्न के बीच में। तो इसके साथ ही हमारा आज का वीडियो लेक्चर कंप्लीट हुआ। हम मिलेंगे बहुत जल्द एक नए वीडियो लेक्चर के साथ, जिसमें जानेंगे कुछ नए कंसेप्ट्स, वो भी बेहतरीन तरीके के साथ। तो आप जुड़े रहिए मेरे चैनल के साथ, हम मिलने वाले हैं बहुत जल्द।